नमस्कार मैं करिमा श्रवास्ता और आप देख रहे हैं दलोग नीती बाल काटते वक्त महिला के बालों पर थूकना मशूर हैर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब को भारी पड़ गया है सोशल मीडिया पर जावेद हबीब का वीडियो तेजी से वाइरल हुआ या वीडियो वाइरल होने के बाद देश में सियासत शुरू हो गई मध्य प्रदेश भुपाल के हुजूर विधान सबासे विधायक रामेश्वा शर्मा ने सोशल मीडिया पर जावेद हबीप का विडियो पोस्ट करते हुए कहा कि जावेद हबीप पानी की जगह थूक का इस्तेमाल करता हुआ जाहिलपना, जिहाद या इस फूहरता को क्या कहा जाए इस फूमें जाउख है इसके बाद विपक्षवी दलो ने विधायक रामेश्वार शर्मा को घेरना शुरू कर दिया है पॉंग्रेस नेता रवीदर साहू ने विधायक रामेश्वार शर्मा के ट्वीट को कोट रेट्वीट करते हुए कहा कि जावेद हबीब भाजपा करनेता है जिसने हाल ही में बीजेपी की सदस्यता ग्रहड की है जाहिल पना और जलालत भाजपाईयों में कूट कूट कर भड़ी पड़ी है ट्विटर पर ट्वीट करने से पहले जानकारी एकठा कर लिया करिये कहीं ट्विट डिलीड न करना पड़ जाए इसके साथ ही रविंद्र साहु ने जावेद हबीब की बीजेपी की सदस्यता ग्रहड करने वाली तस्वीर साचा की है बहुत तलब है कि जावेद हबीब एक मशूर हैस्ट्राइलिस्ट है बाल काटने के लिए वे लोगों को खूप सारा पैसा चार्ज करते हैं भारत के कई बड़े बड़े शहरों में उनकी फ्रेंचाइज दी है हाल ही में उत्तर प्रदेश के बागपत में रहने वाली एक महिला ने जावेद हबीब पर आरोप लगाया है कि जावेद हबीब ने बाल काटने के दौरान स्टेज पर बुला कर उनके बालों पर थूका था जिसके बाद रास्ट्री महिला आयोग ने जावेद हबीब के सरकत के मामले को संग्यान में लेते हुए पलिस कमिशनर राके सस्थाना को पत्र लिखा है और जावेद हबीब के खिलाफ एक्शन की मांगी है इसके साथ ही जावेद हबीब के नाम पर नोटस भी जारी किया गया है कुछ कटिंग में फसे जावेद हबीब ने एक विडियो चारी कर माफी भी मांगी है लेकिन हिंदू संगठन गिरफतारी पर अड़े हुए ऐसे बाते सामने आ रही हैं कि महिला आयोग के शिकायत के बाद जावेद हबीब के मुश्किले बढ़ सकती हैं आगे देखना होगा कि जावेद हबीब को मांग किया जाएगा या उन पर सक्त कारवाई होगे फलहाव खबरों में इतना ही देखते रहे है दलोग मीदी